हेलो दोस्तों, मेरा नाम है श्रवण पटवा और आप सभी का हमारे YouTube channel knowledge all about में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में भेल आईटीआई अप्रेंटिसशिप के कुल 120 पद हेतु ऑनलाइन फॉर्म मोबाइल और कंप्यूटर की मदद से कैसे भर सकते हैं यह बताने वाला हूं। जो लोग इस भर्ती के डिटेल्स वाले वीडियो नहीं देखे हैं वे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर लिंक पर क्लिक करके देख लें, ताकि आपको इसकी भर्ती से संबंधित सारी जानकारी आपको मिल जाए। इसके साथ ही यह वीडियो शुरू शुरू करते हैं और बताते हैं कि किस तरह आपको मोबाइल और कंप्यूटर के मदद मदद से ऑनलाइन आवेदन करना है। यहाँ पे नोटिफिकेशन में जिस हिसाब से यहाँ पे बताया गया है कि प्रथम चरण आपको जो है आईटीआई अप्रेंटिसशिप पोर्टल जो दिया हुआ है उसमें आपको रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन करने के उपरांत आपको जो है द्वितीय चरण अप्रेंटिसशिप के लिए आवेदन प्रक्रिया apprenticeship India dot O R G पर जाकर लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद जो है इस्टेब्लिशमेंट सर्च पर BHEL Jhansi रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे दिया हुआ है, इसको वहाँ पे करके अप्लाई अपॉर्चुनिटी पे करना है, वह मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इस तरह आपको जो है यह है apprenticeship India dot O R G का साइट। यहाँ आपको ईमेल आईडी और पासवर्ड जो आपने पासवर्ड बनाए थे, जो लोग रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं वे लोग मेरे रजिस्ट्रेशन वाले वीडियो को देख लें किस तरह रजिस्ट्रेशन करना है। और रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको जो कैंडिडेट कोड प्राप्त होता है या आपके पास जो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी होता है और पासवर्ड जो आप बनाते हैं उसको यहाँ पे डालने के बाद यहाँ पे लॉगिन करना है। लॉगिन करके मैं आपको बता रहा हूँ। इस तरह आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है कैंडिडेट कोड और पासवर्ड डालने के बाद लॉगिन कर लिया गया है। यहाँ पे आपका नाम और यहाँ पे फोटोग्राफ दिखाई देगा। साथ ही इसमें जो द्वितीय चरण बताया गया है कि अप्लाई करने के लिए, वह मैं आपको बताने वाला हूँ। इसमें आपको अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटी तीसरे नंबर पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो नोटिफिकेशन में यहाँ पे कोड दिया हुआ है इस कोड को एंटर करना है। इस कोड को जो है सर्च बाय इस इस्टेब्लिशमेंट नेम पे जाके आपको कॉपी पेस्ट करना है। कॉपी पेस्ट करने के बाद जो है आपको यहाँ पे दिखाई देगा। दोस्तों, यह जो इस्टेब्लिशमेंट कोड दिया हुआ है मैंने इसको पहले भी सर्च करके देखा, यहाँ पे जो है भारत हैवी इलेक्ट्रिक भेल का नहीं दिखाता है, यहाँ पे सेंट्रल इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड का दिखा रहा है जो कि गाजियाबाद उत्तर प्रदेश लोकेशन दिखाई दे रहा है। और साथ ही यहाँ पे पोस्टेड डेट पंद्रह नौ दो हज़ार बीस दिखाई दे रहा है। मैंने जो टोल फ्री नंबर दिया हुआ था उस पर बात किया तो वहाँ से एक अलग कोड प्रोवाइड किया गया, किंतु किंतु उसमें भी जो है पोस्टेड डेट अभी का नहीं दिखा रहा है, बहुत पुराना दिखाई दे रहा है। किंतु वहाँ से बोला गया कि आप जो है उसी पे अप्लाई कर लीजिए। तो उसका जो कोड है, कोड मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। आप लोग इस्टेब्लिशमेंट कोड पे जाके यहाँ पे जब कॉपी पेस्ट करेंगे तो ये देखिए यहाँ पे Bharat heavy electric limited Jhansi दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आपको आपका जो ट्रेड है यहाँ पे ग्यारह अपॉर्चुनिटी जो है दिखाई दे रहा है। यहाँ पे नोटिफिकेशन में भी आप लोग देख सकते हैं कि कितने किस किस ट्रेड के लिए निकला था, वहाँ पे आप लोग मैच कर सकते हैं। तो इस तरह यहाँ पे दस ही ट्रेड दिखा दिखाई दे रहा है। हो सकता है का इधर उधर होगा तो वो लोग मैच कर लीजिएगा आप अपने ट्रेड के अनुसार इस पर कि किस ट्रेड से आप आईटीआई किए हैं उसी ट्रेड से यहाँ पे अप्लाई करना है। तो यहाँ पे जो है आपको इनका कंप्यूटर ऑपरेटर, ये देखिए पोस्टेड डेट जो है यहाँ पे सात पाँच दो हज़ार, इस पे इस पे टोल फ्री नंबर पे मैंने बात किया था तो बोले कि इसी पे अप्लाई कर दीजिए, इसी पे होगा। इस पे अप्लाई करना है, एनी लोकेशन प्राइमरी लोकेशन पे क्लिक करें, उसके बाद ओके बटन पे क्लिक करें। उसके बाद जो है आपको अप्लाइड सक्सेसफुली का एक मैसेज डिस्प्ले करेगा। साथ ही यदि आपको दिक्कत होता है, मैं कोड वैसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, यदि उससे भी दिक्कत होता है तो सर्च लोकेशन पे यहाँ पे आप लोग झांसी टाइप कीजिएगा और यहाँ पे आपका जो ट्रेड होगा, यहाँ पे जो आपका ट्रेड होगा वह ट्रेड यहाँ पे टाइप कर लीजिएगा। टाइप करने के बाद जो है यहाँ पे आपको दिखाई देगा भारत हैवी इलेक्ट्रिक लिमिटेड। इस पर आपको देखिए ऑलरेडी अप्लाइड, मैंने अप्लाई कर दिया इसलिए ऑलरेडी अप्लाई आ रहा है। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो वहाँ का जो है इस्टेब्लिशमेंट का Bharat heavy electric limited Jhansi यहाँ पे दिखाई देगा। यहाँ पे इस्टेब्लिशमेंट कोड दिखाई देगा। कोड को कॉपी कर ले। कोड को कॉपी करने के बाद जब इस्टेब्लिशमेंट कोड या नेम पे वहाँ पे पेस्ट करेंगे तो आपका यहाँ पे पूरा सारे ट्रेड का एक साथ दिखाई देगा। और जब आप ट्रेड से सर्च करेंगे तो आपको सिर्फ उसी ट्रेड का दिखाई देगा। साथ ही यहाँ पे एड्रेस पूरा दिया हुआ है, पिन कोड जो उसमें दिया हुआ है नोटिफिकेशन में वही पिन कोड है, मैंने मैच कर लिया है। तो इस प्रकार जो है आपको यहाँ पे द्वितीय चरण अप्लाई कर लेना है। और उसके बाद जो है यहाँ पे बताया गया है तृतीय चरण, जो तृतीय चरण बताया गया है उसको जो है ऑफिशियल साइट पे करना है। देखिए द्वितीय चरण यहाँ पे जो है क्लिक कर लिया गया है, अप्लाई कर दिया गया है द्वितीय चरण। यहाँ पे इस रजिस्ट्रेशन नंबर से नहीं हो रहा है, दूसरा रजिस्ट्रेशन नंबर है जो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से आप लोग कॉपी कर लीजिएगा। तृतीय चरण जो है ऑफिशियल साइट पे जाके जो है अप्लाई करना है। तो अप्लाई किस तरह करना है स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा। और साथ ही आप लोग जो है मोबाइल के माध्यम से भी इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। अप्लाई करने का यहाँ पे इस इम्पोर्टेंट डेट दिया हुआ है। यहाँ पे देखिए Bharat heavy electric limited Jhansi जो ऑफिशियल साइट है, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से आप लोग ऑनलाइन आवेदन करने में किसी भी प्रकार का दिक्कत नहीं होगा। यहाँ पे इम्पोर्टेंट डेट दिया हुआ है।
आवेदन कर आवेदन पत्र भरने की प्रारंभिक तिथि और अंतिम तिथि दिया हुआ है। दस्तावेज को प्राप्त करने की अंतिम तिथि, जो तृतीय चरण जो आवेदन करेंगे, आवेदन करने के बाद जो है इसको भेजना है, तो वह भेजने की अंतिम तिथि 23 जनवरी 2021 तक वहाँ प्राप्त होना हो जाना चाहिए। तो इसका ख्याल रखना है, जल्द आवेदन करें और स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेज दें। इस पे जो है क्लिक फॉर न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। क्लिक फॉर न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करने के बाद आपको जो है ट्रेड अप्रेंटिस रिक्वायरमेंट सिस्टम यहाँ पे दिखाई देगा, जिसमें आपको मैं भर के इसको पूरा दिखाई दे रहा सो दिखा रहा हूँ किस टाइप से आपको भरना होता है। इस प्रकार जो है कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन में नेम ऑफ एप्लीकेंट, 10वीं के सर्टिफिकेट में जो आपका नाम, आपके पापा का नाम और माँ का नाम जो है वही डेटा यहाँ पे फिल करना है। डेटा फिल करने के बाद डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पे एज आपका काउंट होके दिखाई शो करेगा। जेंडर आपको सिलेक्ट करना है, कैटेगरी आपका कौन सा है उसको सिलेक्ट करना है। साथ ही यहाँ पे जो भेल का दिया हुआ है वेदर the ward, जो भेल में कार्यरत रेगुलर एंड प्रेजेंट एम्प्लॉय है उनके लिए ये दो ऑप्शन है, जिनके नहीं है नो नो पे क्लिक करें, फिजिकल हैंडीकैप नो पे क्लिक करें। ईमेल आईडी वही एंटर करें जो आपका वैध हो, जो आप हमेशा रेगुलरली यूज करते हैं। ट्रेड आपका कौन सा है उसका आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट it, ये देखिए यहाँ पे जो दिया हुआ है W W dot apprenticeship dot government dot in, यह पुराना पोर्टल है। आपने जो apprenticeship India dot O R G से जो रजिस्ट्रेशन किए हैं वही रजिस्ट्रेशन नंबर को यहाँ एंटर करना है। जो रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं वो पहले रजिस्ट्रेशन कर लें। रजिस्ट्रेशन वाला वीडियो जो है मैं अपने लिंक के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहां से आप लोग देख के रजिस्ट्रेशन कर लें। और जिस प्रकार मैंने बताया उसी प्रकार 100% प्रोफाइल को कंप्लीट करने के बाद ही इसका फॉर्म को भरें। यहाँ पे पासवर्ड क्रिएट करना है। पासवर्ड क्रिएट करने के लिए अल, आ, यहाँ पे आपको पासवर्ड जो है अल्फ़ाबेटिक ए से जेड या जेड से ए करके करना है। One small, one capital, one special character and digit का इस्तेमाल करके आपको यहाँ पे पासवर्ड बनाना है। यहाँ पे कैप्चर कोड दिया हुआ है, इस कैप्चर कोड को यहाँ पे एंटर करना है। एंटर करने के बाद आपको जो है सबमिट बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे confirm you want to register your details, यहाँ पे ओके पे क्लिक करना है।
उसके बाद जो है आपका कैंडिडेट रजिस्टर, यहाँ पे you have been registered successfully with following details, यहाँ पे जो है आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, इसको आप कॉपी करके रख लें और यहाँ पे आपका डिटेल्स यहाँ पे दिखाई देगा। यहाँ पे कंप्लीट रजिस्ट्रेशन फॉर्म पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको कैंडिडेट लॉगिन का इंटरफेस दिखाई देगा। इसमें आपको जो रजिस्ट्रेशन नंबर प्राप्त हुआ है और जो आपने पासवर्ड बनाया है उसको एंटर करना है। एंटर करने के बाद जो है आपको यहाँ पे कैप्चर कोड दिया हुआ है, इसको यहाँ पे टाइप करना है। टाइप करने के बाद लॉगिन बटन पे क्लिक करना है। लॉगिन बटन पे क्लिक करने के बाद आपको जो है आधार नंबर और Aadhaar is linked to bank account, यहाँ पे यस क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको bank account number, physical disability no है, यस नो पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपका जो है कौन सा धर्म है उसका चयन करना है, नेशनलिटी टाइप करना है। उसके साथ ही यहाँ पे जो है आपके जो आधार में जो एड्रेस दिया होता है उस एड्रेस को यहाँ पे फिलअप करना है। परमानेंट एड्रेस यदि सेम है तो उस पर चेक बॉक्स को एक्टिव कर देना है। उसके बाद आपको जो है मोबाइल नंबर और टेलीफोन नंबर यहाँ पे ज़रूरी नहीं है, लैंडलाइन नंबर ज़रूरी नहीं है। यहाँ पे mother husband wife is regular, यहाँ पे नो पे ही क्लिक करें। उसके बाद जो है सबमिट बटन पे आपको नीचे आकर क्लिक करना है। इस तरह पर्सनल डिटेल्स फिलअप करने के बाद जो है आपको सबमिट बटन पे क्लिक करना है। सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद जब आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो आपको इस तरह का your personal detail has been saved successfully, please lock this personal detail, इस ऐसा आपको शो करेगा। उस पर आपको चेक बॉक्स को एक्टिव लॉक सेक्शन को क्लिक करना है। लॉक सेक्शन पे क्लिक करने के बाद आपको जो है प्रोसेसेड फॉर क्वालिफिकेशन डिटेल्स पे क्लिक करना है, जिसके बाद आपको जो है कैंडिडेट क्वालिफिकेशन डिटेल्स का भाग दिखाई देगा। इसमें आपको दसवीं, बारहवीं और आईटीआई यहाँ पे देख सकते हैं कि आईटीआई में एनसीवीटी और एससीवीटी सारे ट्रेडों का जो है, दोनों ट्रेड एनसीवीटी वाले भी और एससीवीटी वाले भी यहाँ भेल अप्रेंटिसशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पे जो है सब्जेक्ट जो है आपको पास दिखाई देगा, कोपा का पास दिखाई देता है। तो यहाँ पे जो आपका ट्रेड आप पहले से सिलेक्ट किए रहेंगे वही ट्रेड आपको बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे ऑलरेडी मिल जाएगा। यहाँ पे आपको सिलेक्शन करने का ऑप्शन नहीं आएगा। यहाँ पे सिलेक्शन करने का आएगा बोर्ड बाय इंस्टीट्यूट, आपने एनसीवीटी से आईटीआई पास आउट किया है या एससीवीटी से पास आउट किया है। तो यहाँ पे टेंथ का जो है बोर्ड एंटर कर सब्जेक्ट शॉर्टकट में डाल दीजिएगा, board institute, period in year, year of passing, CGPA था या परसेंटेज था, इसका आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे grade point, maximum point, marks point, यहाँ पे आपको यहाँ पे जैसे परसेंट यदि आप सीजीपीए वाले जो हैं उनको यहाँ पे कन्वर्सेशन फैक्टर, ग्रेड पॉइंट, ये सारा चीज़ आएगा। जो जिनका परसेंटेज में है उनका जो है यहाँ पे मिनिमम मार्क्स और मैक्सिमम मार्क्स जो है यहाँ पे सिर्फ ऐड करना है। उसके बाद यहाँ पे ऑलरेडी आपका जो है काउंट हो जाएगा कि कितना परसेंट बना है मिनिमम और मैक्सिमम मार्क्स यदि आप फिल करते हैं। यहाँ पे फिल करने के बाद आपको मैं फिलअप करके दिखा रहा हूँ किस टाइप का होगा। इस तरह जो है आपको क्वालिफिकेशन डिटेल्स वाले भाग को फिलअप कर लेना है। फिलअप करने के बाद जो है आपको सबमिट बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे जो है एक, एक फील्ड छूट रहा था जिसके कारण जो है इस प्रकार there are some error, please correct theme below ऐसा करके एक मैसेज दिया। इसमें जो है एंटर कोर्स पीरियड ऑफ दसवीं आईटीआई ऐसा एक फील्ड छूट गया था जिसमें आपको पीरियड इन ईयर, जैसे दसवीं एक साल का कोर्स है, बारहवीं एक साल का कोर्स है, आईटीआई जो है जैसे फिटर इलेक्ट्रीशियन वाले लोग का दो साल का कोर्स होता है, तो यहाँ पे, यहाँ पे आप लोग दो वर्ष कीजिएगा। तो यहाँ कोपा जो है एक साल का कोर्स होता है, इसलिए यहाँ पे वन ईयर करने के बाद जो है सारे डेटा फिल कर लीजिएगा। उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको जो है इस प्रकार का मैसेज नीचे नीचे दिखाई देगा, your qualification details has been saved successfully. यहाँ पे हो लॉक सेक्शन पे क्लिक करके इसको जो है लॉक कर लीजिएगा। लॉक करने के बाद जो है ये डिसेबल हो जाएगा, इसमें किसी भी प्रकार का एडिट नहीं होगा। अब जो लास्ट स्टेप बच रहा है processed for photo signature uploading, इस पर आपको क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद आपको जो है candidate photo and signature uploading का भाग दिखाई देगा। यहाँ पे जो है फोटोग्राफ 50 के बी से 80 के बी का होना चाहिए। Format J P E G, J P G, types of file is not permitted, J P E G और जे पी जी फॉर्मेट में होना चाहिए। साथ ही candidate upload scanned present photograph, हाल ही का पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ अपलोड करना है। Blur and taken from mobile camera, mobile camera और ब्लर फोटो अपलोड नहीं करना है, इसका ख्याल रखना है। आपका सिग्नेचर का साइज पाँच के बी से सिग्नेचर का साइज पाँच के बी से बीस के बी के बीच का होना चाहिए। इसका भी फॉर्मेट जे पी ई जी और जे पी जी फॉर्मेट में होना चाहिए। Candidate signature clear scan and not taken from mobile camera, इसको जो है स्कैन कर लीजिएगा। इस स्कैन किस प्रकार करना है इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगा। मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है कि डॉक्यूमेंट्स को कैसे स्कैन करना है, उसका आप लोग को देखकर अच्छे से स्कैन कर पाएंगे। इस तरह मैं अपलोड करके आपको दिखा रहा हूँ। इस प्रकार आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे फ़ोटो और सिग्नेचर यहाँ पे जो है अपलोड कर चुका हूँ। साथ ही यहाँ पे जो सिग्नेचर आप लोगों को करना है, ब्लैक पेन और ब्लू पेन के द्वारा पेन से ही सिग्नेचर कर लें, दूसरे पेन का इस्तेमाल ना करें, ब्लैक और ब्लू का ही इस्तेमाल करें। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे candidate signature has been uploaded successfully यहाँ पे दिखाई देगा। उसके बाद आपको लॉक सेक्शन पे क्लिक करना है। दोस्तों यह फॉर्म जो है आप लोग मोबाइल के माध्यम से भी भर पाएंगे, उसका भी मैं आपको बताने वाला हूँ। इस प्रकार आपको जो है लास्ट में this session has been locked successfully, उसके बाद जो है प्रोसेसेड फॉर कैंडिडेट डिक्लेरेशन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे जो है यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है, इसको आप लोग को नीचे जो है चेक बॉक्स दिया हुआ है, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको सबमिट बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे do you want to submit your application finally यहाँ पे क्लिक करना है, ओके बटन पे क्लिक करना है।
उसके बाद जो है आपको नीचे your application has been submitted successfully का मैसेज दिखाई देगा। उसके बाद जो है आपको प्रिंट फुल एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको इस प्रकार का कैंडिडेट एप्लीकेशन समरी आपको इस प्रकार का मैसेज दिखाई देगा, जिसमें आपको फिर से प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपका इस प्रकार का आपका जो है एप्लीकेशन पूरी तरह पर्सनल पूरी तरह एप्लीकेशन जो है फिलअप हो गया है इस प्रकार का। और इसको आपको स्क्रॉल करना है, इसको आपको प्रिंट कर लेना है। प्रिंट करने के बाद जो है आपको फ़ोटो दिखाई देगा, सिग्नेचर यहाँ पे दिखाई दे रहा है। साथ ही इसको जब आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो आपको डिक्लेरेशन का एक मैसेज दिखाई देगा पीडीएफ में। उसमें आपको सिग्नेचर और सिग्नेचर यहाँ पे सिग्नेचर आपको कर लेना है। सिग्नेचर करने के बाद यहाँ पे आपको नाम फिलअप कर लेना है, पेन से नाम लिख लेना है। उसके बाद जो है इसमें जो है डॉक्यूमेंट इनक्लोजर, क्या-क्या डॉक्यूमेंट जो है आपको भेज रहे हैं उसको यहाँ पे चेक बॉक्स पे टिक करना है, पुट टिक इन बॉक्स। सबसे पहले इस एप्लीकेशन को आप लोग प्रिंट आउट कर लें। करने के बाद यहाँ पे देख रहे हैं क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको भेजना है। Category certificate S T S C O B C वाले, और साथ ही high school marksheet with certificate, ITI certificate with all semester, certificate of physical disability not applicable ये नहीं है, फिज-, फिजिकल हैंडीकैप, साथ ही आधार कार्ड, और यहाँ पे registration number receipt generate from W W dot apprenticeship dot government dot in. यह जो पोर्टल है पुराना पोर्टल है, जो आप लोग apprenticeship India dot O R G से जो रजिस्ट्रेशन किए हैं उसका भी यहाँ पे स्लिप आपको भेजना है। फिर से यहाँ पे सिग्नेचर और यहाँ पे नाम आपको टाइप करना है, पेन से लिख लेना। उसके बाद आपको, आपको सारे डॉक्यूमेंट्स अटेस्टेड करने के बाद, स्वयं द्वारा सत्यापित करने के बाद जो है application for trade apprentice requirement यहाँ पे दिया हुआ है, इसका आप लोग प्रिंट आउट कर लें। करने के बाद इसको फाड़ लें। फाड़ने के बाद जो आपका लिफाफा होता है जिसमें आप डॉक्यूमेंट्स भेजेंगे उसमें आपको ऊपर में जो है इसको चिपका दीजिएगा ताकि आपको टाइप ना करना पड़े। यहाँ पे सारा चीज़ आपको डिटेल्स यहाँ पे दिया हुआ है आपका टू और फ्रॉम का, तो आपको अलग से करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसका ही प्रिंट आउट निकाल कर ऊपर में लिफाफे के चिपका लें। साथ ही जो यहाँ पे बताया गया है apprenticeship number receipt generate from, इसका आप लोगों को कौन सा भाग प्रिंट करना है यह मैं आपको बताने वाला हूँ। आपको जो है आपको जो है apprenticeship India dot O R G में जो आप रजिस्ट्रेशन करते हैं तो उसमें जो प्रोफाइल रहता है, ये वाला पेज को आप लोग को प्रिंट कर लेना है और इसको ही आप लोग को यहाँ पे संलग्न करके भेजना है। उसमें जो बोला गया है इस प्रोफाइल का आप लोग प्रिंट आउट अपने पास निकाल के रख लें। रखने के बाद जो है उसको ही सेल्फ अटेस्टेड करके यहाँ पे जनरेट कर टिक चेक बॉक्स को एक्टिव करके सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ उसको भी भेजना है। इस प्रकार में जो है, और एक चीज़ ध्यान रखें, इसका लास्ट डेट जो है तेईस तारीख है, तो तेईस तारीख से तक वहाँ पे आपका डॉक्यूमेंट्स पहुँच जाना चाहिए, इसलिए इसको जल्द से जल्द भेजने का कोशिश करेंगे अप्लाई करने के बाद। दोस्तों आप सभी को यह वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही जो लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं वे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि हमारे द्वारा दी गई हर नोटिफिकेशन आपको जल्द ही मिलती रहे। इसी तरह के टेक्निकल वीडियो और टिप्स एंड ट्रिक्स वाले वीडियो यूट्यूब चैनल पर हमारे अपलोड किए जाते हैं और जिनको भी मैंने हर स्टेप बाय स्टेप बताने का कोशिश किया है, जिनको भी फॉर्म भरने से संबंधित यदि किसी भी प्रकार का दिक्कत हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, मैं आपको पूरी तरह से हेल्प करूंगा। साथ ही जो लोग इसको मोबाइल के माध्यम से भरना चाहते हैं उनको मैं बताना चाहूँगा कि आप अपने मोबाइल के ब्राउज़र को जब ओपन करते हैं, गूगल क्रोम ब्राउज़र को जब ओपन करते हैं तो राइट हैंड साइड के टॉप में तीन डॉट बटन दिखाई देता है, इस पर आपको क्लिक करना होता है। क्लिक करने के बाद आपको जो है इस प्रकार का सेटिंग दिखाई देगा जिसमें आपको एड टू होम स्क्रीन के नीचे डेस्कटॉप साइट दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपका जो पेज है इंटरनेट, इंटरनेट पेज जो है मोब कंप्यूटर और पीसी की तरह जो है ओपन होगा, जिसमें किसी भी प्रकार का आपको दिक्कत नहीं होगा फॉर्म भरने में। और इसी के साथ इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक अलग वीडियो में अलग टॉपिक के साथ। Thanks for watching, धन्यवाद, जय हिंद।